हाय गाइस, मैं Mr.Yogendra हिस्ट्री एक्सप्लेनेशन में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और आज 21 नवंबर है। आज 21 नवंबर को भारत और विश्व में कई घटनाएं हुई, इतिहास के पन्ने में दर्ज हैं, जो उन्हीं को हम आज चर्चा में लेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी के बाद पहले देश में पहली बार डाक टिकट जारी की गई। देश में डाक डाक टिकट का इतिहास उतना ही पुराना है जितना देश की आज़ादी। डाक टिकटों की विकास यात्रा भी बेहद दिलचस्प है। आज हम आपको बताएंगे कि पहली डाक टिकट कब जारी हुई। इसके साथ डाक टिकट से जुड़े कुछ अनछुए पहलुओं को भी जानेंगे। भारत का पहला डाक टिकट 21 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जारी हुआ। इसका उपयोग केवल देश के अंदर डाक भेजने के लिए किया गया। इस पर भारतीय ध्वज का चित्र और जय हिंद लिखा था। आज़ाद भारत का पहला डाक टिकट साढ़े तीन आना राशि यानी चौदह पैसा था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नेहरू जी ने आज़ादी के बाद लाल किले से अपना पहला भाषण जय हिंद से समाप्त किया, जिसमें उस वक्त डाक टिकटों घरों में सूचना पहुंच गई और टिकटों पर जय हिंद लिखा जाने लगा। भारत चीन सीमा विवाद के दौरान उन्नीस सौ बासठ में चीन ने आज ही के दिन संघर्ष विराम का ऐलान किया। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध शुरू हो गया, जिसमें अपार जनधन की हानि हुई। उस समय भारत के पास इतने ज़्यादा सैनिक व हथियार नहीं थे जितना चीन के पास था, और परिणाम अरुणाचल प्रदेश के आधे से ज़्यादा हिस्से पर चीन ने कब्जा कर लिए। और अंत में आज ही के दिन यानी 21 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में युद्ध का संघर्ष विराम हुआ। भारत ने पहला रॉकेट 21 नवंबर उन्नीस को लॉन्च किया, यानी मंगलयान के करीब 50 साल पहले। ये एक नाइक अपाचे रॉकेट था जिसे अमेरिका से लाया गया था। फिर उन्नीस सौ सड़सठ में भारत द्वारा निर्मित पहला रॉकेट रोहिणी 75 लॉन्च किया गया। 1970 में प्रसिद्ध भौतिकी नोबेल पुरस्कार सीवी रमन का निधन हुआ। सीवी रमन भारतीय भौतिक शास्त्री थे। प्रकाश के प्रकीर्णन पर उत्कृष्ट कार्य के लिए वर्ष 1930 में उन्हें भौतिकी का प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार दिया गया।
उनका आविष्कार उनके ही नाम पर रामन प्रभाव के नाम से जाना जाता है। आज 21 नवंबर यानी वर्ल्ड टेलीविज़न डे है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 17 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को यह घोषणा की कि 21 नवंबर की तिथि को विश्व टेलीविज़न दिवस के रूप में मनाया जाएगा। दूरदर्शन का पहला प्रसारण इंडिया में उन्नीस सौ उनसठ को प्रयोगात्मक आधार पर आधे आधे घंटे के लिए विकास कार्यक्रमों के रूप में किया गया। उस समय दूरदर्शन का प्रसारण सप्ताह में तीन दिन आधे आधे घंटों के लिए किया जाता था। इसको टेलीविज़न इंडिया नाम दिया गया। बाद में 1975 में हिंदी नामकरण दूरदर्शन नाम से इसे जाना गया।
तो गाइज आज आप लोगों ने 21 नवंबर के इतिहास को अच्छे से जाना। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद एंड जय हिंद।